आ, आप सब लोग बहुत ज़्यादा पैनिक मोड में थे। स्थिति तो क्लियर थी कि हाँ ये सब होने वाला है, लेकिन सब लोग नोटिस का ही वेट कर रहे थे कि आज आएगा, कल आएगा। सैटरडे से लेके आज थर्सडे हो गया और हर कोई जो है नोटिस का ही वेट कर रहा था। तो आज सात मार्च है तो नोटिस आ चुका है। पेपर सत्रह मार्च को नहीं हो रहा है, पेपर आपका जुलाई में होगा। जुलाई में आ, किसी भी दिन आ, आयोग अपने हिसाब से जो है बता देगा कि कब पेपर होने वाला है। तो जुलाई में आपका पेपर होने वाला है। तो अभी आपके पास देखो मार्च है, अप्रैल है, मई है, जून है, चार महीने हैं। तो आ, मुझे लगता है आप बहुत सारे लोग जो है PRELIMS के लिए काफ़ी हद तक प्रिपेयर होंगे। हाँ, माना कि आपकी एक हफ्ते से, कि, किसी की पंद्रह दिन से, किसी की बीस दिन से जो है पढ़ाई डिस्टर्ब होगी, लेकिन काफ़ी हद तक मैं समझ सकती हूँ कि sixty to seventy percent preparation हर किसी की होगी PRELIMS को लेके, मैक्सिमम इतनी प्रिपरेशन तो होगी। तो अभी जो ये टाइम है इसको हम यूटिलाइज करेंगे PRELIMS प्लस MAINS के लिए। हम इसमें PRELIMS का भी करेंगे, साथ में MAINS का भी करेंगे। तो देखो क्या है ना कि आ, पेपर जो है आपका POSTPONED हुआ है, जुलाई में होने वाला है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये भी कि आपकी जो सीट है वो इंक्रीज़ होगी। इसका एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि डिपार्टमेंट से अध्याचन जा रहा है, डिपार्टमेंट से अध्याचन जा रहा है, तो जो आपका सीट है उसमें भी जो है इंक्रीज़ आएगा। तो अध्याचन जाना शुरू हो चुका है और सारी चीज़ें आपका अपडेट हो रही हैं। तो बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। ये नहीं कि मार्च पूरा ऐसे ही निकाल दिया कि होली तक आपको होश ही नहीं है, फिर होली के बाद चार पाँच दिन बाद होश आ रहा है, तो ऐसा भी नहीं करना है कि मतलब एक अप्रैल से देखेंगे कि क्या होता है, क्या सीन है, क्या बनता है, फिर देखेंगे, अभी तो बहुत टाइम है। तो इस तरीके से नहीं देखो। आज ही मैं आज रात को या फिर कल तक सारी आपको स्ट्रैटेजी जो है मैं शेयर कर दूंगी किस तरीके से सारी चीज़ों को करना है और अब जो ये टाइम है, ये जो चार महीने हैं, इनको किस तरीके से यूटिलाइज़ करना है, ये सारी चीज़ें हम जो है शेयर करेंगे। तो इस हिसाब से आपको चीज़ों को आ, करना होगा। और रही बात ये कि NEW EXAM DATE क्या होगी और किस तरीके से अपनी जो तैयारी है उसको आपको रखना है, तो हम क्या देखेंगे इस वीडियो में, NEW EXAM DATE कि क्या प्रोबेबल EXAM DATE होगी और स्ट्रैटेजी, हम थोड़ी बहुत स्ट्रैटेजी इसमें हम एक ऊपरी मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि किस तरीके से हम चीज़ों को करेंगे, और जो हम डिटेल्ड स्ट्रैटेजी है, डिटेल्ड स्ट्रैटेजी उसका वीडियो मैं आज या फिर कल सुबह तक इसको शेयर कर दूंगी, तो आप ये देखेंगे। तो देखो यूपीपीएससी ने अपना ये एग्ज़ाम कैलेंडर दिया था, तो ये यूपीपीएससी ने अपना ये एग्ज़ाम कैलेंडर दिया था, तो यूपीपीएससी ने बोला है कि एग्ज़ाम जो है जुलाई में होगा।
तो जुलाई में डेट है एक तो सात जुलाई, एक इक्कीस जुलाई और ये अट्ठाईस जुलाई, तो ये तीन डेट है। अट्ठाईस तो मुझे नहीं लगता कि इतना लेट जाएगा, तो सात जुलाई को हो सकता है, इक्कीस जुलाई भी मतलब है चांसेस, लेकिन सात जुलाई के जो चांसेस है वो ज़्यादा लग रहे हैं। तो ये वाली जो आपकी प्रोबेबल डेट है वो आपकी हो सकती है। तो एग्ज़ाम कैलेंडर के हिसाब से मतलब वही आपकी मेंस वाली डेट PRELIMS में मतलब चांसेस जो हैं, मतलब जो कैलेंडर है उसको देख के यही लग रहा है कि चांसेस ये हो सकते हैं डेट्स के। बाकी STRATEGY, जो STRATEGY है हम डिटेल STRATEGY जल्दी डिस्कस करेंगे, आ, लेकिन मैं आपको बता दूं जो Current affairs है, Current affairs जो आपको फोकस करने हैं वो अभी अक्टूबर से लेके अक्टूबर 2023 से लेके मई 2024 तक के करंट अफेयर आपको प्रिपेयर करने हैं। 2024 तक के करंट अफेयर आपको प्रिपेयर करने हैं। फिर आप आ, आप इंटीग्रेटेड किस तरीके से कि PRELIMS और MAINS, कि PRELIMS और MAINS की किस तरीके से तैयारी करनी है। तो लास्ट का जो है आप सिक्सटी डेज़, लास्ट के सिक्सटी डेज़, दो महीने जो है, दो महीने या पचास दिन इस हिसाब से आप PRELIMS के लिए फोकस करेंगे और शुरू के जो सिक्सटी डेज़ हैं वो MAINS के लिए, MAINS प्लस PRELIMS के लिए, इस तरीके से। अब देखो, अब क्या है कि आपका पेपर जुलाई में हो रहा है यूपीपीएससी का, एंड जो यूपीएससी है वो आपका छब्बीस मई को है। तो आपके पास इन दोनों पेपर के बीच में पूरा एक महीना है। तो जो लोग यूपीएससी एंड यूपीपीएससी दोनों की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो क्या करिए, स्टैंडर्ड बुक, जो स्टैंडर्ड बुक है मोस्टली दोनों की सेम है। मैंने बुक लिस्ट, बुक लिस्ट वाला एक वीडियो बना रखा है, तो वहाँ से आप देखेंगे you will find the same standard book for UPSC and UPSC. Difference कहाँ जाता है, साइंस एंड टेक में थोड़ा डिफरेंस आ जाता है एंड करंट अफेयर्स डिफरेंट हो जाते हैं। और क्या है कि nature of question, nature of question अलग होता है यूपीएससी और यूपीपीएससी। टेक्स्ट बुक और बुक्स लिस्ट आपकी सेम रहती है, तो अगर आप जैसे अगर दोनों पेपरों की तैयारी कर रहे हैं तो कॉमन स्टैंडर्ड बुक रखिए, दोनों के लिए कॉमन स्टैंडर्ड बुक रखिए और साथ में जो है आप अपने अलग-अलग करंट अफेयर्स दोनों के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। करंट अफेयर्स पे ज़्यादा फोकस करना होगा और आप यूपीएससी के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको दोनों के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यूपीएससी के लिए आपको अलग से क्या करना पड़ेगा, करंट अफेयर कर लीजिए। दूसरा यूपीएससी के एक पीवाईक्यूज लगा लीजिए और टेस्ट सीरीज कर लीजिए।
एंड ये जो साइंस एंड टेक वाला जो पार्ट होता है उस पर थोड़ा वो अलग आता है, वो इन दोनों में थोड़ा अलग होता है। तो इस हिसाब से आप चीज़ों को कर सकते हैं। तो इस हिसाब से करेंगे तो आपकी आ, सारी चीज़ें जो है मैनेज हो जाएंगी। डिटेल स्ट्रैटेजी जो वीडियो है I share soon, detail strategy video आपको मैं जल्दी बना दूंगी, uh, पूरा इसमें uh, पूरा 120 दिन का, 120 दिन की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए जिससे आप uh, जो है एक भी दिन अपना वेस्ट करना ना कर पाएँ और सारी चीज़ों को अच्छे से करें। तो I will share that strategy soon. और पेपर POSTPONED हो गया है और टाइम वेस्ट मत करो और, और बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी मिली है। एंड प्री और मेंस जो है दोनों के लिए तैयारी करो और इस बार जो 2024 है ये आपका लास्ट अटेम्प्ट होना चाहिए। इसके बाद ये नहीं कि नहीं नेक्स्ट ईयर कर लेंगे, ये कर लेंगे। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है, इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करो और अच्छे से लग जाओ। और बाकी जो भी डाउट है और कुछ भी अगर आपको क्वेरी है, कुछ भी अगर पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। I'll I answer your every query. दो तीन दिन से बहुत ज़्यादा फ़ोन फ़ोन कॉल्स आ रहे थे, ये आ रहे थे। मैंने ऑलरेडी जो है पोस्ट कर ही दिया था, लेकिन यही है ना कि जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तो सब कुछ तब तक यही है कि हाँ है लेकिन नहीं भी है। तो इस तरीके से है। मुझे लगता है आप लोग इतने समझदार होंगे, चीज़ों को अच्छे से समझते होंगे। तो अब बस वही है कि अब आपके सामने नोटिफिकेशन आ चुका है तो मुझे लगता है आपके सामने सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो इस तरीके से आप चीज़ों को देख सकते हैं। Thank you and all the best.